दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि आपका dog छिपकली खा लिया, कभी मौजा खा गया, कभी रुई खा गया और कभी कोई और जहरीला चीज़ खा लेता है, या फिर कभी कोई और बड़ा-बड़ा सामान खा लेता है जिसके वजह से उसको चॉकिंग हो जाता है या फिर बहुत ही ज़्यादा सीरियस कंडीशन हो सकता है। तो ऐसे कंडीशन में क्या होता है कि लोग अपने dog को वॉमिटिंग करवाना चाहते हैं कि वॉमिटिंग कैसे भी कैसे वो कर दे, लेकिन कई बार क्या हुआ कि dog छिपकली खा लिया या फिर वो पूरा का पूरा सॉक्स ही निगल गया, तो वो वॉमिटिंग करवाना बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है और ये एक इमरजेंसी है। अगर ये आपको पता रहेगा तो ही आप अपने dog की जान बचा सकते हो, नहीं तो दोस्तों काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। और ये वीडियो आपको अच्छे तरीके से हेल्प करेगा। नमस्कार दोस्तों, मैं अनुराग, आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट प्यारा यूट्यूब चैनल Pomtoy Anurag। दोस्तों आज का ये छोटा सा प्रोडक्ट आपके dog की जान बचा सकता है। ये वीडियो मैंने सात महीना पहले सोचा था कि डाल दूं, लेकिन किसी कारणवश मैंने नहीं डाल पाया और तब से अभी तक एटलीस्ट पाँच dog की जान बच पाई है इस चीज़ के वजह से। दोस्तों इस प्रोडक्ट के बारे में मैंने अपने फर्स्ट एड वाले वीडियो में बतलाया था कि आपके घर में कौन-कौन सा सामान हमेशा अवेलेबल होना चाहिए। तो दोस्तों आज मैं आपको बता रहा हूँ हाइड्रोजन पेरोक्साइड का दूसरा काम। दोस्तों इसका काम एक तो तब होता है जब आपके dog को कभी कट लग गया, उसमें बहुत सारा गंदगी है, छोटा सा कट है, तो उस गंदगी को साफ़ करने के लिए आप लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन दोस्तों इसका दूसरा भी काम है और वो बहुत ही बड़ा काम है, आपके dog में कभी-कभी जान भी बचा सकता है। दोस्तों हाइड्रोजन पेरोक्साइड एक टाइप का केमिकल है, अगर आप लोग अपने हाथ पे रखोगे तो ज़्यादा कुछ नहीं होगा, कभी-कभी ये जलन कर सकता है किसी-किसी हाथों में और किसी-किसी को नहीं भी कर सकता है। दोस्तों ये स्मॉल या माइनर वुंड में इसको आप लोग यूज़ कर सकते हो गंदगी हटाने के लिए। अब दोस्तों इसका जो दूसरा काम है, जैसा कि इस वेबसाइट में बताया जा रहा है, आप लोग वोमिटिंग करवाने के लिए अपने dog को यूज़ कर सकते हो। कैसे यूज़ करना है, कितना यूज़ करना है, कब देना है, कब नहीं देना, मैं सब कुछ आपको बतलाऊंगा। दोस्तों सबसे पहले तो आप लोग जान लीजिए कि ये केमिकल है। दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि आपका dog छिपकली खा लिया, कभी मौजा खा गया, कभी रुई खा गया और कभी कोई और जहरीला चीज़ खा लेता है या फिर कभी कोई और बड़ा-बड़ा सामान खा लेता है जिसके वजह से उसको चॉकिंग हो जाता है या फिर बहुत ही ज़्यादा सीरियस कंडीशन हो सकता है। तो ऐसे कंडीशन में क्या होता है कि लोग अपने dog को वॉमिटिंग करवाना चाहते हैं कि वॉमिटिंग कैसे भी कैसे वो कर दे, लेकिन कई बार क्या हुआ कि dog छिपकली खा लिया या फिर वो पूरा का पूरा सॉक्स ही निगल गया, तो वो वॉमिटिंग करवाना बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है और ये एक इमरजेंसी है। अगर ये आपको पता रहेगा तो ही आप अपने dog की जान बचा सकते हो, नहीं तो दोस्तों काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। और ये वीडियो आपको अच्छे तरीके से हेल्प करेगा। दोस्तों एक वेबसाइट है जहां पर आप गूगल पे देख सकते हो, उसमें बताया गया है कि हाइड्रोजन पेरोक्साइड का यूज़ वॉमिटिंग करवाने में यूज़ किया जा सकता है। तो इसका जो कॉन्सेंट्रेशन आपको यूज़ करना है वो थ्री परसेंट वाला यूज़ करना है। अब दोस्तों डोज के बारे में इस वेबसाइट में आप लोग पढ़ लीजिएगा।
या फिर अपने लोकल डॉक्टर से बात कर लीजिएगा कि सर प्लीज़ आप मुझे बता दो इमरजेंसी के लिए कि अगर मेरा dog ये चीज़ निगल ले, ये चीज़ खा ले तो मैं कितना क्वांटिटी में दूँ। दोस्तों मैं क्षमा चाहूँगा कि आपको पूरा का पूरा डोज नहीं बता पाऊँ, इस वेबसाइट में मिल जाएगा और इस वेबसाइट का लिंक हमारे Instagram पेज के बायो में मिल जाएगा, आप लोग जा कर के वहाँ पे चेक कर लीजिएगा। और साथ ही साथ आप लोग अपने डॉक्टर से भी पूछ लीजिएगा। और ये प्रोडक्ट आप लोग अपने घर में ज़रूर रखिएगा, 30 से 40 रुपए में इतना ज़्यादा दे देता है और ये बहुत ही ज़्यादा काम का चीज़ है। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए आप लोग कितना रेटिंग करना चाहोगे, 10 में से कितना रेटिंग दोगे, ताकि मुझे पता चले कि आपको कितना यूज़फुल वीडियोज़ चाहिए। और दोस्तों इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, 500 लाइक्स का एम है। और दोस्तों अगर आपके घर में छोटा पप्पी है तो इसको ज़रूर रखिए और बार-बार इस्तेमाल मत करिएगा, ये एक प्रिकॉशन है आपके लिए और डॉक्टर के गाइडेंस में ही आपको करना है। और दोस्तों हमारे चैनल पे ऐसे ही बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आती रहती है, उसको पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसा ही रेड कलर में आपको नीचे सब्सक्राइब मिल जाएगा और बाद में बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। दोस्तों हम लोग मिलते हैं और भी बहुत सारे वीडियोज़ में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।